नमस्कार, कैसे हैं? नमस्कार, मैं हूँ Rakesh, आप लोगों के सामने स्वागत करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और प्रिपरेशन में लगे हुए होंगे कि ये वीडियो है kvs prt के लिए। kvs prt में कई बार एनसीईआरटी के यूज़ को लेकर कई तरह की कन्फ्यूज़न होती है, अगर उसका यूज़ किया जाए कि नहीं किया जाए। सिर्फ केवीएस नहीं, इवन टीचिंग के एग्जाम्स में कि एनसीईआरटी का यूज़ थोड़ा सा बताने की कोशिश की जाती है। एनसीईआरटी का यूज़ खैर हर परीक्षा में होता है, लेकिन वर्तमान में कई बार क्या होता है कि हम एनसीईआरटी को पढ़ने की कोशिश करते हैं और हमें ये पता नहीं होता कि किस क्लास के एनसीईआरटी कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हम हमें कितना टाइम डिवोट करना है उसके लिए। और एनसीईआरटी एक ऐसी किताब है जिसमें आपको बहुत डिटेल में छोटे चैप्टर को पढ़ना होता है। अब अगर केवीएस तक हम चीज़ों को फोकस रखें कि केवीएस में कौन सी एनसीईआरटी इंपॉर्टेंट है, किन किन विषयों के लिए ही एनसीईआरटी को पढ़ा जाना जरूरी है और क्या सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ने से आपकी कमांड हो जाएगी, तो दो तीन चीज़ें मैं आपको अभी दिखाता हूँ फटाफट। पहले तो एक, एक चीज़ क्लियरली बता दूँ, kvs prt के लिए अगर आप जा रहे हैं, है ना, kvs prt बोल रहा हूँ मैं, तो आपको किस क्लास के एनसीईआरटी की नीड है और किस सब्जेक्ट की। तो देखिए सब्जेक्ट में आपको सिर्फ सोशल, मतलब सोशल साइंस और साइंस, सिर्फ इन दो विषयों की ही एनसीईआरटी की नीड होनी चाहिए, एसएसटी और विज्ञान या साइंस, इन दो विषयों के लिए ही आपको एनसीईआरटी पढ़नी है। अब बात आती है कक्षाएं की, तो बहुत ही क्लियरली मैं बता दूं कि आपको सभी कक्षाओं की एनसीईआरटी की बिल्कुल से नीड नहीं है। बहुत से लोग छठी से बारहवीं या अलग-अलग क्लासेस में पढ़ते के लिए पढ़ते हैं। प्राइम, प्राइमरी लेवल पे आपको देखना पड़ेगा। प्राइमरी लेवल पे आपको देखने के लिए एट्थ, नाइन्थ और tenth to a certain extent, ये तीन कक्षा की जो एनसीईआरटी है और इन दो विषयों की बस, इसके अलावा और कोई विषय की एनसीईआरटी आपको पकड़ने की नीड नहीं है। अब पैडागॉजिकल सेक्शन के लिए ग्यारहवीं बारहवीं की साइकोलॉजी की पीडीएफ पढ़ सकते हैं एनसीईआरटी की, बस। उसके अलावा वैसे इस पोर्शन के लिए आपको एसएसटी और जो विज्ञान है, साइंस है, उसकी ही एनसीईआरटी पढ़नी है, एट नाइन टेंथ की। उसके अलावा बिल्कुल से आपको चक्कर में नहीं पड़ना है। अब आपको देखिए, इसमें आपको डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से पढ़ते हैं। आप सिर्फ सरसरी निगाह से अगर पढ़ के निकल जाते हैं तो उस एनसीईआरटी का आपको कोई फ़ायदा नहीं है और आपको कोई कॉन्फिडेंस आ भी नहीं पाएगा। एनसीईआरटी बहुत डिमांड करती है कई बार की रीडिंग को, मल्टीपल रीडिंग को, और आपको उसमें नोट्स मेकिंग करना आना चाहिए। नोट्स मेकिंग के नाम पे लोग पूरी पूरी बुक को ही एक्सट्रैक्ट करके लिख देते हैं, एक नई बुक क्रिएट कर देते हैं, उससे कोई फ़ायदा नहीं है। आपको नोट मेकिंग कैसे करनी होती है मैं अभी दिखाता हूँ आपको एक छोटे से पैराग्राफ से कैसे क्वेश्चन बन जाते हैं और कितने क्वेश्चन बन सकते हैं, हर लाइन से कैसे क्वेश्चन बनता है एनसीईआरटी से। अब देखिए इसके अंतर्गत ये पोर्शन जब आप कर लेंगे तो आपकी पूरी समझ वाले टॉपिक क्लियर हो जाएंगे, ईवीएस क्लियर हो जाएगा, जीएस क्लियर हो जाएगा, साइंस क्लियर हो जाएगा, या एक प्रकार से कह सकते हैं तो थोड़ा सा जो एप्टीट्यूड वाले पोर्शन है वो भी आपको धीरे धीरे यहाँ से होने शुरू हो जाएंगे, क्लियर होने शुरू हो जाएंगे। और ये आपके अन्य परीक्षाओं में भी जो जनरल जनरल पेपर है वहाँ पे आपको ये मदद करते हैं। इसके अलावा प्राइमरी में आपको और एनसीईआरटी पढ़ने की नीड नहीं है। एनआईओएस के नीड नोट्स आप पढ़ सकते हो पेडागोजी के लिए, दैट्स ऑल। अब देखिए किस प्रकार से हमें नोट्स बना लेने चाहिए, किस प्रकार से हमें एनसीईआरटी का ऑप्टिमम यूज़ करना चाहिए, इसका मैं एक एग्जांपल देता हूँ। ये क्लास नाइन्थ का चैप्टर है, चैप्टर नंबर टू।
जिसमें ना कि बहुत बेसिक चैप्टर है भारत के भौतिक लक्षण। अब देखो ये क्लासिकल एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, भारत के भौतिक लक्षण आपको छठी में मिल जाएंगे, सातवीं में मिल जाएंगे, आठवीं में मिल जाएंगे, है ना, अलग अलग क्लासों में, नौवीं में भी मिल जाएंगे। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि आठवीं, नौवीं और दसवीं में जो है वो चैप्टर्स में रिपीटिशन नहीं मिलेगा आपको, और इसमें आपका लगभग सभी बंच रेडी जाएगा और लेवल जो है मेंटल लेवल वो इसी लेवल तक का आपको परीक्षा में पूछा जाता है क्वेश्चन। अब देखो इसमें जब हम पढ़ रहे थे तो प्रायद्वीपीय पठार, पहले उन्होंने हिमालय के बारे में बात की, फिर फिर उत्तर के मैदान के बारे में बात करते हैं, फिर प्रायद्वीपीय पठार की बात करते हैं। अब देखो किस तरीके से आप जनरल रीडिंग अगर कर रहे हैं तो यहाँ क्या हो गया, प्रायद्वीपीय पठार एक मेज की आकृति वाला स्थल है जो पुरानी क्रिस्टलीय आग्नेय और रूपांतरित शैलों से बना है। यह गोंडवाना भूमि के टूटने और अपवाह के कारण बना था। यही कारण है कि यह प्राचीनतम भूभाग एक का एक हिस्सा है। ये इस तरह से अगर आप पढ़ोगे इसको, आप पढ़ के निकल जाओगे, आपको लगेगा हाँ ठीक है ये। अब इसमें देखिए क्वेश्चन फ्रेमिंग अगर करनी हो आपको, नोट्स कैसे बनाने हैं यहाँ पे, प्रायद्वीपीय पठार, तो प्रायद्वीपीय पठार बेसिकली क्या होता है, प्रायद्वीप पहला क्वेश्चन हो गया, प्रायद्वीप क्या होता है, वो हिस्सा जो तीन तरफ पानी से घिरा होता है, पहली बात है ना। एक मेज की आकृति वाला स्थल है, उथला सा, ठीक, दूसरा क्वेश्चन हो गया। अब ये किस किस से बना है, ये पठारी इलाका किन किन की रॉक्स से बना है, किस टाइप की रॉक्स से बना है, क्रिस्टल, इग्नेशियस और कालांतरित या रूपांतरित शैलों से बना हुआ है, ठीक है जी। ये तीसरा क्वेश्चन हो गया, दो लाइन में तीन क्वेश्चन। अब इसका देखो, यह गोंडवाना भूमि के टूटने और अपवाह के कारण बना था। अब देखो ये किस लैंड से जुड़ा हुआ है, गोंडवाना लैंड से, ठीक। अब इसकी देखिए, यह प्राचीनतम भूभाग का एक हिस्सा है, ये सबसे प्राचीनतम पृथ्वी का भूभाग है, ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया। इस पठारी भाग में चौड़ी तथा छिछली घाटियां एवं गोलाकार घाटियां हैं, पहाड़ियां हैं। ये क्वेश्चन तो आपको यूपीएससी तक के लेवल पे चला जाएगा। इस पठार के दो मुख्य भाग है, देखो यहाँ हो गया, मतलब प्रायद्वीपीय पठार को हम दो भाग में बांट सकते हैं, सब कॉन्टिनेंटल प्लेटू को हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक तो जो मिड की हाईलैंड्स हैं और दूसरा डेक्कन प्लेटू, है ना, मध्य की उच्च भूमियाँ और दक्कन का पठार। अब मध्य की उच्च भूमियाँ कहाँ पे हैं वो बताएगा, जैसे मध्य की जो उच्च भूमियाँ हैं वो किस पर्वत श्रेणी के आसपास फैली है, मालवा के पठार के आसपास का जो रीजन है, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखें विंध्याचल के, विंध्याचल श्रृंखला दक्षिण में, सतपुड़ा श्रृंखला तथा उत्तर पश्चिम में अरावली पर्वत से घिरी हुई है, ये क्वेश्चन बन सकता है। पश्चिम में यह धीरे धीरे राजस्थान के बलुई तथा पथरीले मरुस्थल से मिल जाता है, ठीक है। चलो, इस क्षेत्र में बहने वाली नदियां, आप देखो नदियां भी आ गई। ये सिर्फ दस लाइनों में आप लोगों को कितने क्वेश्चंस बनने आ गए। अब आपको क्या क्या पॉइंट्स में बस बुलेट्स बना के इसको लिख लेना है। इस तरह अगर आप नोट्स बनाते हैं तो एनसीईआरटी आपको ज़बरदस्त ज्ञान दे सकती है। सिर्फ रीडिंग करने से बात नहीं बनेगी, तो लिमिटेड चीज़ें पढ़िए, लिमिटेड कंटेंट पढ़िए, काम आपका सेटल डाउन हो सकेगा। तीसरी, चौथी, पाँचवीं, छठी, सातवीं, इन सब की एनसीईआरटी की बहुत ज़्यादा नीड आपको नहीं है। एक एनसीईआरटी है पर्यावरण की, उत्तर प्रदेश के बोर्ड की, वो बहुत शानदार किताब है, वो एनवायरनमेंट इन वन गो निपटा सकता है पीसीएस तक के लिए। उसकी पीडीएफ मैंने पहले पहले भी आप लोगों को शेयर की थी, वो देख लीजिएगा। तो KVs prt के लिए डेडिकेटेड है, तो सिर्फ ये तीन क्लासेस पढ़िए और डेडिकेटेड तरीके से नोट्स बनाइए। ये नोट्स बनाने की स्थिति में आप कम से कम दो से तीन बार के राउंड अप में पहुंच पाएंगे। तो एटलीस्ट एक एनसीईआरटी को दो से तीन बार अच्छे से पढ़िए और काम आपका डन हो जाएगा। KVs prt classes इक्कीस जुलाई से स्टार्ट हो चुकी हैं, अभी तक नहीं जुड़े तो जुड़ सकते हैं आप, ठीक है। कोई समस्या हो मुझसे बात कर सकते हैं। Thank you, thank you so much, bye bye.